नबश्का दोस्तों मैं दिव्यान शीक ओड़ी का फिर हाजिरों SBT न्यूज की खास कब्रों के सांथ पेश आज 1 अगस 2024 गुर्वार शाम सवासाथ बजे की रादस्तान की बड़ी खब्रे हैं जैपुर में देर राद से हो रही तेज बारिश में पिछले 12 साल का रेकाड तोट दिया है जैपुर मोसम के अदर पर 156 mm बारिश तरच होई है अगस्त में हुई यह सरवादिक बारिश है और बारिश के करण जैपुर की सड़के नदियों की तरह बहने लगी है घरों में प 225 mm यानी 9 इंच बरसाब दर्श की गई है इतनी भारी बारिश के बार जैपुर में जगे जगे पानी भर गया है रेलवे स्टेशन पर सुबएच छे बजे पट्रियों फर दो फिट तक पानी भर गया राजसान हाई कोट ने सरकारी स्कूरों में शिक्षकों की जगे दूसरे वेक्तियों के पढ़ाई करानी की शिकायतों को गंबेटासे लिया है कोट ने प्रॉक्सी शिक्षक प्रथा को बरदाश नहीं करने का संकेत देते हुए चितावनी दी है कि इसे रोकनी के लिए बड़े कदम नहीं उठाए तो अब राधियों को अमाना की सजा से दंडित किया जाएगा मुके सचीव शिक्षा विभाग के सचीव तता मादर्वीक वेब प्रात्मिक शिक्षा निर्देश को को सौपी गई है और साथी साट अक्टूबर तक पालना रिपोर्ट मांगी है नियादेश अनूप कुमार खंड ने मंजू की याचिका को खाडिस करते हुए यह आदिश दिया है विदेश मंत्राले के प्रवक्ता रणधीर जयस्वाल ने एक्स पर कहा है कि भारत वियतनाम साज़ेदारी को नहीं उंचायों पर ले जाते हुए प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने हैदराबाद हाउस में वियतनाम के प्रधान मंत्री फार्म चिन का गरम जोशी से स्वागत किया उन्होंने कहा कि बादचित के एजेंडे में भारत वियतनाम व्यापक रणनितिक साज़ेदारी को और अधिक मजबूती प्रधान करनाश चाता है राजसान की विद्यालों में इस सत्र शुरू होने की एक माहा बाद आखिरी शिक्षा विभाग में शिवीरा पंचांग जारी किया है और इसमें स्कूलों के संचलन के तरीके वे आईउजनों की तित्यों को लेकर ब्रह्म के सिफीर दूर हो गई है श्रिवीरा बंचांग में राजसान में बन गई सरकार की छाप भी नज़रा रगी है और इसके चलते कई कारिक्रों में बदलाव भी किया गया है बस्ता मुक दिवसा प्रतेक शनिवार की जगे महा के द्युते वेचतुर शनिवार को ही मनाया जाएगा पूरविद्यार्ति समेलन का नाम बदल कर सखा समेलन कर दिया गया है श्रिक्रिष्ण जन्भूमी और शाही इदगा को लेकर चल रहे विवाद में मुस्लिम पक्ष को हाई कोट से बड़ा छक्का लगा है हिंदु पक्ष को रहा देते हुए लहाबाद हाई कोट ने मुस्लिम पक्ष की याजिका को खारिस कर दिया है और मतुरा में कृष्ण जन्भूमी और शाही इदगा विवाद के मामले में हाई कोट ने गुरवार को गहा के मुकदमा विचारने है हिंदु पक्ष की याजिका सुनने योग है और न्याय मुर्ती मयंग कुमार के सबन में मुस्लिम पक्ष द्वारा दायर अरजी फैसलास सुरक्षत रखी गई है स्वास्यमंत्री गजेंदर सिंग ने गुरुवार को विधान सबा में कहा कि राजसरकार द्वारा प्रदेश में चोड़ी और अन्या अपरादी घटनाओं की रोगताम के लिए गंबिर्दा से प्रयास के जा रहे है उन्होंने वताया कि प्रदेश में 16 दिसंबर 2023 को अंटी गेंग्स्टर टास्क पोर्स का गठन किया गया है और इसके अलावा प्रतेइक जिले में पुलिस अगिक्षक की नगवाई में 7 सी 15 तीमों का गठन किया गया है सुराश्वात्मक उपाय करते हुए अपरादियों को डेटाबेस से यार किया जा रहा है और साथ ही सीजिटीवी कैमरों की संख्या भी बढ़ा दी गई है उचितम न्याले ने दिली के मुखे मंतरी अर्विंद केजरिवाल के सही होगी विवव गुमार को आमादवी पार्टी की राजसबासांसर स्वाती मालिवाल पर हमला करने के मामले में गुरवार को दिली पुलिस को नोटिस जारी किया है और कहा है कि अगली सुनवाई गुद्वार को दी जाएगी पीठ ने सुनवाई के दुरान केज़ुवाल के सहयोगी को फटकार लगाते हुई कहा कि वे दिली के मुखे मंतरी के अधिकारिक आवास पर खुई इस घटना से स्थब्द है राजसान की भजनलाल सरकार उत्राखट के तर्श पर राजसान में यूनिफोर्म सिविल कोड यानी सामान नाग्रिता सहीता लागू करने के लिए बिल लाने पर बीजेपी विधायक काली चरन सराफ के सवाल के जबाब में न्याय और संसद्य कारेमंत्री जोगराम पटेल ने कहा कि राजसरकार इस विश्वे में विचार कर रही है सरकार के तरफ से उचित समय पर बिल लाया जाएगा और सरकार ने बिल लाने और यूसी सी लागू करने की समय सीमा के बारे में भी नहीं बताया दोसा में सोयविन तेल पैकेट के लेवल पर जीरो पॉलिस्ट्रो लिखना एक कमपनी को भारी पड़ा निर्णयन अधिकारी पैतरिक जिला बजिस्ट्रेट दोसा ने प्रकंड में सुनवाई के बाद आदेश जारी करके बूगे इंडिया प्राइविट लिमिनिट कमपनी पर तीन लाग रुपे का जुर्माना लगाया है कमपनी में अपने उत्पाद सोयाविन तेल चम्बर फ्रेश की रेवर पर जीरो पॉलेस्ट्रो लिखने की गलती की जिस पर मिस ब्रांड मानते हुए कमपनी पर जुर्माना किया गया पीठासीन अधिकारी सुमित्रा पालिक ने फैसले में कहा कि कोई खुद्रा विक्रेता किसी कमपनी का सील पैक्ट आम जन्ता को बेचता है अलवार में साइबर फ्रोड के एक मामले में अर्वल पुलिस ने एक आरूपी को गिरफ्तार किया है यह कारवाही शहर के विशाली नगर थाना पुलिस वारा की गई जिसकी जांच एनिवी थाना प्रभारी दिनिश चंद्र को सूपी गई है थाना दिकारी ने बताया कि विशाली नगर थाना पुलिस को मनक्का रोड के पास साइबर ठगी किया जाने की सूचना मिली थी इस सूचना पर पिलिस मोखे पर पहुची और एक युवप को पुलिस की गाड़ी को देखकर भाग में लगा पुलिस ने युवप को पकड़ा और उससे पुष्टाश की तो साइबर फ्रोड की तथ्य सामने आए उचितम न्याले ने गुरवार को अपने एक महतपुन फैंस्वे में पंचाब अनुसूची जाती और पिछड़ा वर्ग अधिनियम 2006 को बरकरार रखते हुए कहा कि शेक्षनिक संसाओं में दाखिले में आरक्षन के भीतर आरक्षन देनी के लिए अनुसूची जाती और जन जात्यों का उपवर्गी करण किया जा सकता है मुखे नायदेश बी आर गवई और विक्रम नात की पीठ ने पंकच बिथल न्यायमूर्टी मनोज भिष्रा और न्यायमूर्टी सतीश चंदर की पीठ ने एक के भोमत वाले अपने फैंसले में पंजाब के अलावा तमिनाडू और अन्य राजों में इस तरहें के उपव मुखे मंतरी शर्मा बार बार देली जा रहे हैं और वेकिवल भ्रमण पर निकले हुए हैं लेकिन उन्होंने यह सुद नहीं ली कि राजसान में बिजली कटोती के चलते हाहाकार मचा हुआ है अब तो शेहरी क्षेत्र में भी बिजली की घोशिक कटोती की जा रही है जोदपूर में जैरणायन ग्यास प्रिशुप द्याले केंद्रे करले के बाद आज एनस्यू की कारेकरता भुखरता अग पर बैठे हैं उनकी मांग है कि उनिवर्सिटी प्रिशासन हाल ही में किये गए फीस वर्दी के निने को वापस ले अन्यता भुखरता अग रहेगी धन्य पर बड़ी संख्या में छात्रनेता बैठी हुए है करोली जिले में लगातार चल रही मुस्राधार बारिश के चलते नदी नाले उफान पर है और जिले के सबसे बड़े बांऄμα पांचना में लगाता हो रही पानी की आवक के चलते गुर्वार को तीन गेट कोल कर घंबीर नदी में तीन हजार कुसिक पानी की निकासी की जा रही है पांचनाबाद का जलस्तर 258.62 है और बारिश के चलते बांध की गेट नमर 24 और 6 को खोल कर पानी की निकासी की जा रही है जलसादन विभाग की अधिकारी बांध के जलस्तर पर नजर बनाये हुई है मोसम विभाग ने भी अगामी एक दो दिन तक माध्यम से बारिश की चितावनी अभी ओर जारी की है राजिसान हाई कोर्ट ने रासमत विधायक दिप्ति माईश्वरी सत अन्य सही प्रतिवादियों को समन जारी किया है हाई कोर्ट ने 20 सितंबर तक जबाब तलब करने के आदिश्वरी के उद्यप्ति माईश्वरी के वोटर कार्ड पर आपति दर्श करते हुए याचिका पेश की गई थी इस याचिका पर सुनवाई के दुरान जिस्टिस विनीत कुमार मातुर की एकल पीठ में नोटिस जारी किया गया याचिका करता अधिवक्ता जितिंद्र कुमार खटीक ने एक चुनाब याचिका पेश की थी जिसमें बताया कि रासमन में विधानसबा चुनाब 2023 के दुरान आरों के समक्ष अपतियां उठाने के बाब्यूत चुनाब शुने गुष्षत नहीं किया गया फिलाल इस ब्रोडिन में इतना ही और फिर हासिर होंगे ये तमाम बड़ी खबरों के साथ धन्यवाद